Welcome students, welcome to the lecture number 5 of data frame. और आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जाएँगे that is joining and attributes of data frame. ठीक है, यानी कि जॉइनिंग के कंसेप्ट और जो डेटा फ्रेम के साथ जुड़े हुए जो एट्रीब्यूट्स हैं हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सो, चलिए अपना लेक्चर बिगिन करते हैं। और हाँ, इस लेक्चर को देखने के बाद प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए अपना लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। सो, आज जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग दैट इज जॉइनिंग का। ठीक है, जॉइनिंग वाले टॉपिक से स्टार्ट करते हैं अपना। सो, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे मैंने डाला हुआ है। देखिए, अब सपोज मान लीजिए मेरे को यहाँ पे दो डेटा फ्रेम दे रखे हैं। एक डेटा फ्रेम जो दे रखा है उसका नाम है अपना डेटा फ्रेम 1, ठीक है, और उसके अंदर ये 1 2 3 4 5 6 और ये C one C two C three और ये सब दे रखा है। तो पहले मैं जरा ये डेटा फ्रेम 1 को यहाँ डिजाइन कर लेता हूँ कि डेटा फ्रेम 1 कैसा बन रहा है मेरे पास। ठीक है, सो, uh, इसमें कॉलम है C one C two C three, यानी कि C one C two and C three, और रो है index R one R two R three दे रखा है, तो यहाँ पे भाई R one R two and R three ले लेते हैं। अच्छा, उसके बाद डेटा कैसे दे रखा है, देखो पहला डेटा दे रखा 1 2 3, सो भैया यहाँ पे 1 आ गया, यहाँ पे 2 आ गया, यहाँ पे 3 आ गया। दूसरे में दे रखा है 4 एंड 5, सो यहाँ पे भाई आर टू में 4 आ गया, 5 आ गया, और जो लास्ट दे रखा है वो मुझे दे रखा है यहाँ पे, अ, 6 बस। सो यहाँ पे मैंने 6 ले लिया। ठीक है जी। सो अब जो डेटा फ्रेम दे रखा था उस डेटा फ्रेम के अकॉर्डिंगली जो वैल्यूज थी वो वैल्यूज तो मैंने ले ली, लेकिन अब यहाँ पे जहाँ पे भी डेटा हमने नहीं फिल किया वहाँ पे क्या होगा, जैसे हमें पता है कि ऐसी जगहों पे एन ए एन आ जाता है, तो यहाँ पे भी N A N not a number, यहाँ पे भी N A N not a number आ गया, और जिस कॉलम के अंदर एन ए एन आ जाता है उस कॉलम की वैल्यूज जो होती हैं वो फ्लोटिंग पॉइंट बन जाती हैं, यानी डेसिमल लग जाता है उन पे। तो ये मेरा डेटा फ्रेम 1 है, this is my data frame 1। ठीक है, अच्छा अब डेटा फ्रेम 2 जो दे रखा है जरा उसको भी बना लेते हैं हम लोग यहाँ पे। तो कॉलम्स उसमें सी टू और सी फाइव है, सो सी टू और सी फाइव, और रो दे रखा है इसके अंदर R four, R two and R five. ठीक है, ये दे रखा हमारे पास।
और अब इसके डेटा को प्लॉट करते हैं, जैसे पहला दे रखा टेन ट्वेंटी सो यहाँ पे टेन आ गया, यहाँ पे ट्वेंटी आ गया। फिर थर्टी है तो सिर्फ़ यहाँ पे थर्टी आ जाएगा then forty fifty है तो तीसरे के लिए फोर्टी एंड यहाँ पे फिफ्टी आ गया। तो सिंपल अब यहाँ पे एक ही खाली है तो उसमें एन एन भर देंगे और जिस कॉलम में भी एन एन आएगा वहाँ पे point zero point zero attach हो जाएगा। सो ये हमारा डी फ्रेम टू है। ठीक है जी? सो दोनों डेटा फ्रेम मेरे तैयार हो गए। डी फ्रेम वन भी तैयार हो गया और डी फ्रेम टू भी तैयार हो गया। अच्छा अब यहाँ पे हमारे पास एक मेथड आता है जिसका नाम है अपेंड। ठीक है, अब देखो ये लिखा हुआ है D frame one dot append D frame two और इधर लिखा है डी फ्रेम वन। तो यानी कि अब जो डेटा फ्रेम वन है वो मेरा अपडेट होगा और ये डी फ्रेम वन का के, के डेटा फ्रेम में डेटा फ्रेम टू का डेटा एड ऑन करके ये डलवा देगा। अब जरा पहले देखते हैं कि जब इन दोनों को अपेंड करेंगे तो क्या आएगा रिज़ल्ट हमारे पास। सो, एक तरह से हमें क्या करना है डी फ्रेम वन डॉट एक मिनट ऊपर जो हमारे दे रखा है that is D frame one dot append D frame two ठीक है? So D frame one dot append D frame two ठीक है ये इस तरह से इसको अपेंड करना है। नाउ अब देखो ये किस, जब ये ज्वाइन होंगे तो कैसे ज्वाइन होगा अब यहाँ पे, किस तरह से इसका, इसके ज्वाइनिंग का रिज़ल्ट कैसे बनेगा? कॉलम्स लिखते हैं पहले C one C two C three है। So C one C two and C three और इसमें देखें अगर दूसरे वाले में तो एक C2 और C3 column है। C2 column तो ऑलरेडी यहाँ पे इंक्लूडेड है तो उसको नहीं लेंगे। बस एक C5 बन गया, वो ले लेंगे। अब इसके रोज के नंबर लिखो R1 R2 R3 so R1 R2 and R3 ये हो गया। अच्छा अब जो दूसरा वाला है इसमें R4 है R2 है और R5 है। ठीक है तो इनको भी लिखना पड़ेगा हमें। सो R4 R2 और R5 तो चलिए पहले अब इनका डेटा फिल ऑन करने शुरू करते हैं। तो भैया ये जो पहला डेटा फ्रेम है इसके C1 में ये लिखा हुआ है वन फिर 2.0 फिर 3.0 फिर ये फोर है 5.0 NaN और ये हो गया सिक्स एन और यहाँ पे भी एन आ जाएगा। ठीक है? अच्छा अब जरा दूसरा जो डेटा फ्रेम का डेटा इसमें अपेंड किया उसको भी लिखते हैं। तो इसमें R4 में 10 और 20.0 है तो C2 में 10 है C2 में 10 आएगा और ये आ गया जी अपना 20.0 R2 वाले में यहाँ पे 30 है और इसमें R5 में NaN है और R5 वाले में 40 और 50.0 सो 40 है और यहाँ पे 50.0 आ गया। सो, अब हमने देख रहे हैं कि काफ़ी सारी जगहें जो है वो एम्प्टी हैं। तो जितनी भी जगहें यहाँ पे एम्प्टी होंगी उन सब जगहों पे क्या आ जाएगा? एन ए एन यानी कि यहाँ पे भी एन ए एन आ गया यहाँ पे भी एन एन आ गया यहाँ पे भी एन एन आ गया। ठीक है जी और इधर भी जैसे खाली है तो N A N N A N और एन ए एन ठीक है। अब जैसे यहाँ पे भी एन एन आ गया तो ये बाकी जो कॉलम्स का डेटा है ये भी पॉइंट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पे भी कुछ नहीं है तो सब जगह पे एन एन आएगा। और इस कॉलम के अंदर भी जो नॉन डेसिमल वाली वैल्यू सब में डेसिमल ऐड हो जाएगा point zero point zero point zero ठीक है जी? सो जब हमने ये करा तो इसका रिज़ल्ट ये बना। लेकिन अब मैं चाहता हूँ ये जो रिज़ल्ट आए डेटा फ्रेम वन में चला जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको डी फ्रेम वन भी लिखा है। सो that जो भी इसका रिज़ल्ट यानी ये डेटा फ्रेम जो है मेरे पास जो अब आया है, ये डेटा फ्रेम मेरा डी फ्रेम वन में चला जाए। ठीक है, अगर नहीं लिखूँगा तो वो सिर्फ़ मुझे ऐसे ज्वाइन करके दिखा देगा, पर कोई डेटा फ्रेम में चेंजेस नहीं होंगे। तो ये जब लिखा है, इसलिए लिखा है ताकि जो भी इसका रिज़ल्ट हो वो डेटा फ्रेम वन में डल जाए। चलिए, आगे देखें और क्या क्या बोल रखा हमें। सो अभी फ़िलहाल हमने, हमें बोला था प्रिंट डेटा फ्रेम वन जो है स्टेटमेंट वन है। सो हमने स्टेटमेंट वन का डेटा प्रिंट कर दिया कि भैया ये हमारा स्टेटमेंट वन का आंसर होगा। ठीक है, जो फ़र्स्ट स्टेटमेंट हमने प्रिंट करनी थी। ना उसके बाद बोला गया है, आगे मुझे दिया गया यहाँ पे data frame two is equal to data frame two dot append data frame one और यहाँ पे एक और चीज़ भी लिखी है sort is equal to true अब ये क्या होगा जरा देखते हैं इसको यहाँ पे। तो पहले जरा मैं इस स्टेटमेंट को लिख देता हूँ नीचे। सो सो हमें यहाँ पे दे रखा है D frame two is equal to D frame two dot append और यहाँ पे लिख दिया हमने क्या नाम है? That is D frame one और यहाँ पे एक एक ऑप्शन लिख दिया that sort is equal to true ठीक है? तो यहाँ पे जो एट्रीब्यूट हमारे पास है that is sort is equal to true ये हमने और लिख दिया यहाँ पे। सो, जरा इसको देखें अब इसमें किस तरह से काम होगा। <clears throat> तो पहले जरा ये हम D frame two dot append का जो है इसका केस तैयार करते हैं पहले। ठीक है? कि ये किस तरह से हमारे सामने वर्क करेगा। तो देखो <clears throat> sort is equal to true लिखने का मतलब क्या होता है कि इसका मतलब होता है जो कॉलम्स हैं, ठीक है जी, जितनी भी कॉलम्स हैं, उन कॉलम्स को, ठीक है, कॉलम्स जो हैं, उन कॉलम्स को सॉर्टेड ऑर्डर में रखना है, ठीक है। अब जैसे जो डी फ्रेम टू है उसके अंदर मेरी जो कॉलम्स हैं वो डी फ्रेम टू में सी टू और सी फाइव, ठीक है। यहाँ पे डेटा फ्रेम टू में सी टू और सी फाइव ये दोनों कॉलम्स हैं, लेकिन जो डी फ्रेम वन है उसमें सी वन, सी टू और सी थ्री ये कॉलम्स हैं, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान से देखें यहाँ पे कि sort is equal to true लिखने से क्या होगा। अगर ये नहीं लिखता तो वो ऐसे लिखता सी टू सी फाइव फिर सी वन सी थ्री ऐसे लिखता, लेकिन जस्ट because कि सॉर्ट को मैंने ट्रू कर रखा है इस कारण से अब जो कॉलम्स बनेंगी यहाँ पे वो ऐसे बन जाएँगी, जैसे यहाँ पे C one C two C three and then C five, ठीक है। बाकी पहले डेटा फ्रेम टू की values R four, R two and R five, और उसके बाद डेटा फ्रेम वन की जो वैल्यूज है R one, R two, R three वो आ जाएँगी यहाँ पे, that is R one, R two and R three, ठीक है जी। और बाकी फिर डेटा तो आप फिल कर लेंगे अपने, जो भी, जो भी एम्प्टी रह जाएगा वहाँ पे आपको पता है कि एन एन वैल्यूज हमने डालनी है। But sort is equal to true करा है तो ये इस तरह से, अगर बाई चांस ये sort is equal to true नहीं होता तब, तब यहाँ पे किस तरह से आता, अगर बाई चांस यहाँ पे मैंने sort is equal to false लिखा होता। वैसे by default sort is equal to false ये डिफॉल्ट होता है, ठीक है, ये क्या होता है, ये डिफॉल्ट होता है। लेकिन अगर मैं इसको ओवरराइट करके ट्रू कर दूँगा तो फिर ये जो कॉलम्स है वो सारी सॉर्टेड ऑर्डर में देगा। अगर बाई चांस ये मैंने नहीं लिखा होता या अगर मैंने sort is equal to false करके मेंशन कर दिया होता तब क्या होता, तब यहाँ पे ऐसे आता C two, C five, C one and C three, क्योंकि सी टू ऑलरेडी आ चुका है। और बाकी ये तो अपने एज इट इज आते हैं R four, R two, R five, R one, R two and R three, ठीक है। अगर sort is equal to false होता तब इस तरह से आता, but sort is equal to true कर रखा है इसलिए कॉलम्स जो है सारे असेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे बन के आएँगे, ठीक है जी। इसके बाद देख लेते हैं, अब यहाँ पे ये वाला काम भी हो गया हमारा। और इधर एक नेक्स्ट लिखा हुआ है D frame one dot D frame one dot append D frame two, यहाँ पे लिखा है ignore underscore index is equal to true. अब ये इग्नोर अंडरस्कोर इंडेक्स <clears throat> ये क्या करेगा हमारे लिए, अब सॉर्ट को तो हमने देख लिया, लेकिन अब इग्नोर अंडरस्कोर इंडेक्स से क्या हो जाएगा कि जब ये उसको कंबाइन करेगा तो जैसे हम वहाँ पे लिखते थे ना R one, R two, R three, R four, R, ये वैसे नहीं आएगा अब हमारे पास। अब इसके आंसर में देखो किस तरह से आएगा। अब यहाँ पे डेटा फ्रेम वन, जिसमें पहले ये लाइन में लिख देता हूँ नीचे, फिर मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। So data frame one dot append data frame two कर रहे हैं और इग्नोर इंडेक्स हमने ट्रू कर दिया। <clears throat> नीचे जगह नहीं है, मैं इसको थोड़ा ऊपर खाली स्पेस है मेरे पास उसको उसमें लिख देता हूँ। सो, वहाँ पे मुझे क्या कराना था, D frame one dot append ठीक है, यहाँ मैंने लिख दिया डी फ्रेम टू और यहाँ पे ignore underscore index is equal to true कर रखा है। अच्छा देखो, यहाँ पे मैंने सॉर्ट के बारे में तो नहीं लिखा हुआ, तो इस स्टेटमेंट के अंदर, ये जो स्टेटमेंट मेरी है, इस स्टेटमेंट के अंदर सॉर्ट is equal to क्या होगा, फॉल्स, क्योंकि बाय डिफॉल्ट सॉर्ट की वैल्यू फॉल्स ही रहती है, इसलिए सॉर्ट फॉल्स होगा मेरे पास यहाँ पे। चलिए <clears throat> अब ये समझ में आ गया कि भैया इसमें सॉर्ट को मेंशन नहीं किया है तो सॉर्ट की वैल्यू फॉल्स ही रहेगी, और ये सारी चीजें मेरे पास हैं। नाउ अब जो डेटा फ्रेम वन है उसमें कैसे था, सी वन, सी टू और सी थ्री कॉलम थे, और डेटा फ्रेम टू के अंदर सी टू और सी फाइव कॉलम थे, ये थे ना। तो अभी तो मैंने सॉर्ट ऑप्शन कुछ दिया नहीं है, तो ये तो अपने हिसाब से C one, C two, C three पहले फर्स्ट वाले का, और फिर इसका जो जैसे सी टू तो ऑलरेडी हो चुका है तो सी फाइव कॉलम आ जाएगा। लेकिन अब जो यहाँ पे आते थे ना आर फोर are to, वो नहीं आएगा, अब उसकी जगह पे आएगा zero one two three four and five. ठीक है, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, डेटा एज it is रहेगा, बट वो जो इंडेक्स आते थे R one, R two, R three, R four, R two, वो सब नहीं आएगा। अब यहाँ पे zero one two three four इस तरह से मेरे पास डेटा आएगा। ठीक है, बाकी ज्वाइनिंग वाइनिंग बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे हमने सीखी थी, जैसे हम लोगों ने करी थी, बस यहाँ पे अब इंडेक्स की जगह zero one two three four आ जाएगा अगर ignore index is equal to true लिखा हुआ है तो। ठीक है जी, <clears throat> तो ये चारों स्टेटमेंट्स हैं, इनके हमने आउटपुट देख लिए कि किस किस तरह से इसमें आउटपुट आएँगे। आफ्टर that अब नेक्स्ट टॉपिक जो है मेरे पास वो है एट्रीब्यूट्स ऑफ डेटा फ्रेम। ठीक है, कि एट्रीब्यूट्स डेटा फ्रेम के अंदर कौन-कौन से अवेलेबल हैं। तो अब जरा देखते हैं यहाँ पे एट्रीब्यूट्स के बारे में। <clears throat> देखो, अब एट्रीब्यूट्स को समझाने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक डेटा फ्रेम दे रखा है जिसका नाम है डीएफ, और ये geo area, very dense, moderately dense, open forest, ये Assam, Kerala, Delhi, these are the column names, और ये सारे हमारे इंडेक्स लेबल्स हैं, और ये डेटा में दे भी रखा है। अब यहाँ पे पहला पूछा गया कि भैया अब मुझे एट्रीब्यूट्स बताने हैं to display the row labels. अगर मैं रो के लेबल्स देखना चाहता हूं, रो के labels that is geo area, very dense, moderately dense, open dense, इनको देखना चाहता हूं, तो मैं उसके लिए क्या लिखूं? <clears throat> तो देखिए ए पार्ट का आंसर मेरे पास रहेगा that is data frame में मेरा डीएफ डॉट, अब मुझे इंडेक्स देखने हैं तो मैं यहां पे लिखूंगा इंडेक्स, बस। सो ये मुझे क्या देगा, ये मुझे एक रिटर्न करता है ऑब्जेक्ट, और जिस ऑब्जेक्ट के अंदर क्या होंगे, index of the data frame. ठीक है, सो इसके लिए जो, अ, एट्रीब्यूट यूज होगा मेरा वो इंडेक्स होगा। तो अगर मुझे रो लेबल्स देखने हैं तो डीएफ डॉट इंडेक्स।
नेक्स्ट एट्रीब्यूट है to display the column labels यानी कि अब मुझे ये कॉलम लेबल्स है ना, असम, केरला, दिल्ली, ये देखने हैं। तो इनके लिए मेरे पास एट्रीब्यूट क्या है? डीएफ डॉट कॉलम्स ठीक है? सो नेक्स्ट एक एट्रीब्यूट मेरे पास कौन सा आ गया? कॉलम्स सो कॉलम्स एट्रीब्यूट क्या करेगा? जितने भी कॉलम लेबल्स हैं आपके डेटा फ्रेम के, उनको रिटर्न कर देगा। तीसरा पूछा गया to display the data type of each column in the data frame her column का अगर मुझे डेटा टाइप जानना है तो मैं क्या करूँ? सो, देखिए उसके लिए मेरे पास है यहाँ पे अगर मैं डेटा टाइप देखना चाहता हूँ हर एक कॉलम के लिए तो मैं क्या लिखूँगा अब यहाँ पे? सो, अब मुझे यहाँ पे एक एट्रीब्यूट है मेरे पास डी टाइप ठीक है? सो, मैं अब उसको लिखता हूँ यहाँ पे that is D F dot attribute क्या है? डी टाइप्स ठीक है जी? सो ये डी टाइप्स मुझे क्या करेगा? इसका आउटपुट कैसा आएगा वो बता देता हूँ मैं। ठीक है? सो देखिए इसके आउटपुट में क्या है? कॉलम्स मेरे पास कौन कौन सी हैं? भाई कॉलम्स की हेडिंग्स देखें तो मेरे पास तीन है आसाम केरला और दिल्ली। ठीक है? तो अब इसने लिख दिया यहाँ पे जी आसाम, ठीक है? एंड then next दे रखा है मेरे को यहाँ पे केरला और आफ्टर that they रखा है मुझे दिल्ली, ठीक है? अच्छा अगर असम वाली कॉलम को मैं देखता हूँ तो इसके अंदर सारी इंटीजर वैल्यूज़ हैं। केरला में भी सारी इंटीजर वैल्यूज़ हैं, लेकिन दिल्ली में डेसिमल वाली वैल्यूज़ हैं, ठीक है? सो देखिए सो आसाम और केरला के अंदर तो इंटीजर वाली वैल्यूज़ थी। सो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा इंट इसका डेटा टाइप आ जाएगा इंट 64 केरला का भी इंट 64 लेकिन ये दिल्ली जो है फ्लोटिंग पॉइंट है डेसिमल वाले थे तो इसमें आ जाएगा डी टाइप इसका फ्लोट 64 ठीक है तो ये भी ध्यान रखना है, अगर कल को सपोज़ आउटपुट के क्वेश्चन में आपको डेटा फ्रेम दे रखा है और ये लिख दिया और तीन चार ऑप्शन दे दिए तो आपको ये पता होना चाहिए कि किस तरह से काम होगा। नाउ उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट एट्रीब्यूट कौन सा दे रखा है मुझे यहाँ पे। किस नेक्स्ट एट्रीब्यूट के बाद to display the to display a NumPy ND array having all the values in the data frame without axis labels so अब मुझे क्या करना है यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज़ हैं डेटा फ्रेम की वो देखनी है। सो, उसके लिए मेरे पास कौन सा एट्रीब्यूट होता है? उसके लिए होता है डीएफ डॉट वैल्यूज़ ठीक है जी ये एट्रीब्यूट है मेरा। तो ये एट्रीब्यूट जो भी है ये मेरे को सारी वैल्यूज़ जो है डेटा फ्रेम की वो सब दिखा देगा मुझे। ठीक है? नाउ इसके बाद डी तक हो गया। Now next दे रखा है to display a tuple returning the dimensionality of the data frame dimensionality of the data frame का मतलब है कि डेटा फ्रेम का जो बेसिकली साइज़ है मतलब कितने रोज कितने कॉलम है डायमेंशन मतलब होता है रोज एंड कॉलम्स के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। तो कितने रोज एंड कॉलम्स हैं वो हमें देगा। सो ये रो इसकी जो डायमेंशन बताना या रोज या कॉलम बताने का काम ये मुझे कौन करके देगा? इसके लिए मेरा एट्रीब्यूट है डीएफ डॉट शेप ठीक है, ये शेप एट्रीब्यूट है। अब क्या था, इस शेप एट्रीब्यूट के बारे में मैंने जब सीरीज में बताया था कि ये आंसर आपको ऐसे देगा कि भैया कितने रोज एंड कितने कॉलम्स हैं। ठीक है, सो अगर जो मेरा ऊपर डेटा फ्रेम है उसमें डीएफ डॉट शेप लिखा तो मेरे पास क्या आंसर आएगा। अब जरा इसको देखें, इसके अंदर रोज कितने हैं। जैसे मान लो ये मेरा डेटा फ्रेम है, इस डेटा फ्रेम के अंदर रोज कितने हैं और कॉलम्स कितने हैं, जरा पता कर लें। Row, row number one, row number two, row number three, row number four. So rows तो यहाँ पे फोर है, लेकिन जब हम कॉलम्स की बात करेंगे तो एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम। अच्छा, कई बार लोग गलती क्या करते हैं, इसको भी एज अ कॉलम के तौर पे इंक्लूड कर देते हैं। नहीं भाई, कॉलम मतलब यहाँ पे इनकी बात कर रहे हैं, we are talking about the columns जिनके अंदर वैल्यूज पड़ी हैं। ठीक है, अब वो इंडेक्स लेबल की बात नहीं कर रहे। सो अगर उसको देखें तो एक कॉलम ये है, दूसरी कॉलम ये है, थ-, तीसरी कॉलम ये है, तो कॉलम्स यहाँ पे तीन है। सो इस जो हमें डेटा फ्रेम दे रखा है इसके अंदर चार रोज हैं और तीन कॉलम्स हैं। ठीक है, तो चलिए, <clears throat> तो डीएफ डॉट शेप जब लिखेंगे तो इसका देखो आउटपुट कैसा बना हुआ आएगा हमारे पास। रोज कितनी थी हमारे पास वहां पे चार, और कॉलम्स कितनी थी तीन, तो फोर कॉमा थ्री ऐसे लिखा हुआ हमारे सामने आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, सो डायमेंशन जो है डेटा फ्रेम की अगर देखनी है, यानी कि कितने रोज एंड कॉलम्स हैं, सो वो डायमेंशन हमें शेप के द्वारा दिख सकती है। नाउ उसके बाद नेक्स्ट है F, to display a tuple representing the dimensionality of the data frame. ओहो, ये शायद क्वेश्चन मेरे से दो बार हो गया, तो ये वही सेम है, अपना शेप ही है। नाउ जी पे आते हैं। जी हमें कह रहा है कि भैया, अ, नेक्स्ट हमें देख रहे हैं यहाँ पे कि to, uh, transpose, to transpose the data frame means rows, indices and column labels of the data frame replace each other position. So अगर सपोज मान लो मेरे पास एक एट्रीब्यूट है जिसका नाम है टी फॉर ट्रांसपोज। सो अगर मैं एफ लिख देता हूं यहां पे डीएफ डॉट टी, तो ये एट्रीब्यूट क्या करेगा, जो भी मेरा डेटा फ्रेम है ना उसको उल्टा दिखा देगा। यानी कि सपोज मान लो पहले असम, केरला, ये पहले मेरे वहां पे थे, क्या नाम है, कॉलम लेबल से। अब सपोज ये केरला और जो I think आखिरी वाला है, आई, uh, that is, uh, Delhi. सो ये <clears throat> पहले कॉलम लेबल से, अब ये इंडेक्सेस बन गए, और जो मेरे इंडेक्सेस थे वो सारे के सारे अब यहाँ पे कॉलम लेबल्स बन जाएंगे। ठीक है, तो जो ये दे रखे थे ना, that is अपना ये, अ, geo area, very dense, moderately dense, open forest, ये सारे के सारी चीजें जो हैं ये ऊपर रो में आ जाएंगी यहाँ पे। ठीक है, और ये सारे के सारे नीचे आ गए। So geo area, very dense, moderate dense. So यहाँ पे, अ, geo area, moderately dense, heavy dense या वेरी डेंस जो भी है वो यहाँ पे आपके इस तरह से बन के आ जाएंगे यहाँ पे। ठीक है, तो ट्रांसपोज जो है, टी स्टैंड्स फॉर ट्रांसपोज, ये क्या करेगा, जो कॉलम्स थी उनको रो बना देगा और जो रो लेती उनको कॉलम्स बना देगा, यानी उल्टा कर देगा, इंटरचेंज कर देगा। ठीक है, <clears throat> अच्छा इसके बाद हमारे पास और क्या क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे? देखिए to display the first n rows in the data frame अब यार ये फ़र्स्ट एन रोज जो है ना, इनके लिए हमारे पास एक हेड फ़ंक्शन और टेल फ़ंक्शन हुआ करता था। सो, मैं इसका आंसर यही लिख देता हूँ। उसको अगर मुझे हेड वाले मतलब फ़र्स्ट एन देखना है तो एन और जितने भी एन अगर लिख दूँगा तो जो भी एन की वैल्यू अगर थ्री है फोर है जो भी है तो उतने नंबर ऑफ़ रोज आ जाएँगे। और display the last n rows तो उसके लिए हमारे पास टेल वाला मेथड है डीएफ डॉट टेल और यहाँ पे जितने नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड्स बोलोगे उतने नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड लास्ट से वो दिखा देगा। ठीक है जी? तो ये हमारे एट्रीब्यूट्स दे रखे हैं index columns d type values shape transpose ये सारे हमारे एट्रीब्यूट्स हैं। अच्छा एक और एट्रीब्यूट है, अगर सपोज़ <clears throat> शेप से तो मुझे ये पता लग गया कितने रोज एंड कॉलम्स हैं। मैं यहाँ पे ऐसे एक लिख देता हूँ अलग से। अब मैंने अगर लिख दिया डीएफ डॉट साइज़ अब ये साइज़ एट्रीब्यूट क्या करेगा? देखो ये क्या देता है जितने भी नंबर ऑफ़ रोज हैं multiply by number of columns ये करके मुझे दे देगा। तो यानी कि अगर मैं अभी यहाँ पे डीएफ डॉट साइज़ लिखूँगा तो मुझे पता है कि जो मेरे को डेटा फ्रेम दे रखा है उसमें रोज है फोर और कॉलम्स है तीन तो four into three twelve. So DF dot size लिखा तो मुझे ट्वेल्व आंसर मिल जाएगा यहाँ पर। क्लियर है? सो, एक ये और एट्रीब्यूट था तो जिसके बारे में हमने लिख दिया यहाँ पे ठीक है? तो जितने भी एट्रीब्यूट्स हमने पढ़ लिए उसके अंदर हम लोगों ने देख लिया था एक एट्रीब्यूट हमारा इंडेक्स ठीक है जो इंडेक्स को रिटर्न कर देगा। एक एट्रीब्यूट है हमारा कॉलम्स जो सारे कॉलम्स के नाम दिखा देगा ठीक है। उसके बाद एक एट्रीब्यूट है हमारा that is values जो सारी वैल्यूज़ दिखा देगा। उसके बाद एक एट्रीब्यूट है हमारा शेप जो कि बेसिकली रो और कॉलम की जो वैल्यू है, कितने रोज एंड कितने कॉलम है, वो दे देता है। एक और इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है that is size तो साइज़ हमें जितने भी नंबर ऑफ़ रोज निकले हैं multiply by number of columns करके जो आंसर होगा वो हमें देगा। डी टाइप जो है, ये डी टाइप्स नाम का जो है, ये हर एक कॉलम का जो डेटा टाइप है वो आपको बता के बताएगा कि क्या है। टी नाम से ट्रांसपोज है, यानी कि ये रोज को कॉलम, कॉलम्स को रोज में कन्वर्ट कर देगा आपके लिए। ठीक है जी। <clears throat> अच्छा इसके अलावा जैसे ये हमने एट्रीब्यूट जो देखे अपने पास, तो हमने ट्रांसपोज देख लिया है, साइज़ हो गया हमारे पास, शेप हो गया, वैल्यूज हो गया, डी टाइप, कॉलम्स, इंडेक्स हमने देख लिए। उसके अलावा दो स्पेशल फ़ंक्शन यहाँ पे हैं, that is head. अगर आपने खाली रखा है तो ये फ़र्स्ट 5 रोज निकाल दे देगा आपको, और अगर आपने हेड और ब्रैकेट में कुछ नंबर लिख दिया है तो ये फ़र्स्ट एन रोज निकाल के दे देगा। ठीक है same is the criteria with the tail अगर सिर्फ़ टेल लिखोगे तो ये लास्ट 5 रिकॉर्ड्स निकाल के देगा। और अगर टेल और सपोज़ मान लो आपने कोई नंबर दे दिया लेट से एन, सो ये लास्ट एन रिकॉर्ड्स निकाल के आपको दे देगा। ठीक है, या लास्ट एन रोज बोल दो, रोज निकाल के दे देगा आपको। ठीक है जी, तो ये कुछ एट्रीब्यूट्स है जिनके बारे में ध्यान रखना है, स्पेशली ये शेप और साइज के बारे में, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। ठीक है, बट आप ये है कि रोज और कॉलम्स जब आप काउंट करेंगे तो उसमें गड़बड़ मत करना। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि भाई जब आप कॉलम्स काउंट करेंगे तो उसमें ये इंडेक्स वाले जिसमें इंडेक्स लेबल लिखे हैं उस कॉलम उसको मत इंक्लूड करना। कॉलम्स मींस जहाँ पे वैल्यूज डली है, we are talking about only those columns. ठीक है, सो ये जो हमने डेटा फ्रेम पढ़ रहे थे, डेटा फ्रेम में ये एक तरह से लास्ट टॉपिक था हमारे पास। ठीक है, सो डेटा फ्रेम का टॉपिक हमारा यहाँ एंड होता है। लेकिन अच्छा हाँ, एक छोटा सा मैं चीज और बता देता हूँ यहाँ पे कि हमारे पास कुछ फंक्शंस भी होते हैं। एक फंक्शन है हमारे पास मैक्स, ठीक है, स्मॉल में लिखते हैं मैक्स को। आ, एक मेथड है हमारे पास मैक्स के नाम से, एक मिन है और एक सम है। सो ये भी हमारे डेटा फ्रेम के ऊपर चल सकते हैं। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल कि मेरे पास एक यहाँ पे जैसे जो मेरे पास ये डेटा फ्रेम्स बना, डेटा फ्रेम बना हुआ है, इसमें एक आसाम है। मान लो मुझे ये चेक करना आसाम में सबसे हाईएस्ट वैल्यू क्या है। सो, मैंने लिखा डीएफ, अब कॉलम को इन्वॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पे लिख दिया जी आसाम, ठीक है, और डॉट फिर यहाँ पे आ जाएगा मैक्स। तो ये आसाम में सबसे मैक्सिमम वैल्यू जो है वो निकाल देगा। उसी तरह से अगर सपोज मान लो मैंने यहाँ पे लिख दिया आसाम और मुझे अगर मिनिमम वैल्यू चाहिए, ठीक है, सो डॉट मिन, और सम चाहिए तो डीएफ, यहाँ पे लिख दिया मैंने आसाम, ठीक है, और डॉट सम, तो इससे हमें उनका सम भी मिल जाएगा। ठीक है, और ऐसे ही सपोज मान लो अगर मुझे आसाम और दिल्ली में से कुछ maximum find out value find out करनी है तो डीएफ, और यहाँ पे हम एक नेस्टेड फॉर्म में आसाम और एक मिनट आसाम कॉमा ये ऐसे दिल्ली लिख लेंगे और ये बंद और ये बंद डॉट मैक्स। ठीक है, सो जो जो ऑप्शन हमने चलाए हैं पढ़े हैं उन सबको यूज कर सकते हैं, बस उसको अकॉर्डिंगली डेटा फ्रेम लिख दो एंड then dot करके फिर जो भी मेथड आपने कॉल करना है आप उसको कॉल कर सकते हैं। ठीक है, सो ये हमने हमारा जो है डेटा फ्रेम का जो टॉपिक है यहाँ पे फिनिश होता है।
सो स्टूडेंट्स फिर ये लेक्चर हम यहीं पे एंड करते हैं अपना, ठीक है? सो डेटा फ्रेम जैसे कि हमारा कंप्लीट हो गया है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको आप लाइक ज़रूर कर लीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है जी? So thank you very much and have a nice day.